गर्मी का सीजन आते ही आग ने अपना तांडव दिखाना शुरू कर दिया है। इसका खामियाजा किसानों को झेलना पड़ रहा है। किसानों को कुदरत की दोहरी मार पड़ी है। एक ओर जहां पिछले दिनों बेमौसम बारिश के कारण किसानों की गेहूं की तैयार पकी खड़ी फसल बर्बाद हो गई, तो अब आग लगने से किसान दोहरी मार झेल रहे हैं। यहां गेहूं की तैयार खड़ी फसल में अचानक ही शॉर्ट सर्किट के चलते आग लग गई और करीब 12 एकड़ गेहूं के खेत जलकर राख हो गए। Uttarakhand के Udham Singh Nagar के बाजपुर तहसील में दो किसानों की गेहूं की तैयार फसल अचानक ही शॉर्ट सर्किट के चलते आग में जलकर स्वाहा हो गई। देखते ही देखते पूरा खेत आग का गोला बन गया और लगभग किसानों की 12 एकड़ फसल जल गई। इस मामले में मुख्य बात ये रही कि अग्निशमन विभाग को लगातार कॉल किया गया, लेकिन संपर्क नहीं हो पाया और किसी तरह किसानों ने ही इस आग पर काबू पाया, लेकिन तब तक काफी नुकसान हो चुका था।
करीब ये 10-12 एकड़ जगह है ये दलजीत गुराया जी की, जो ये गेहूं तार स्पार्क होने की वजह से लग गई आग और सारी जल गई।
फायर वाले आए क्या?
कोई नहीं आया जी, किसी को फ़ोन नहीं कि आग बुझाने में लगे रहे ट्रैक्टर लगा के सब जने।
कितना नुकसान हुआ होगा लगभग?
करीब 10-12 एकड़ गेहूं जल गई जी है सारी इधर जो भी दलजीत गुराया जी की है। बाकी तो लाख था, चलो वो तो कोई बात नहीं।
8.5 एकड़ गेहूं का नुकसान हुआ है, 22-23 कुंटल निकल रही है, आप लगा लो उसका कितना का अंदाज होगा, उससे नुकसान हुआ है। और ये बिजली की स्पार्किंग होकर के मोटर का कनेक्शन कोई कर रहे थे तो वो नंबर 2 का है क्या है, उससे लग गई आग, लग गई सारी।
क्या यहाँ पर फायर वाले आए, आग बुझाने वाले?
कोई नहीं आया यहाँ पर, ना कोई फायर वाला आया, ना किसी ने फ़ोन किया हमें कि भाई लग गई है, क्या करें क्या नहीं, किसी ने नहीं किया। ये इनके भाई मैं छोटे बेटा है, वो वहाँ से आ गया धनसारे से, कहाँ है वहाँ से वहाँ तक आके भाग के बुझवा रहा था। तो ये तो हाल है। मेरी लेबर थी, मेरे दोनों ट्रैक्टर चल रहे थे, वो तो मैंने भाग के आ करके तो इसको किया। सरकार से मांग कर रहे हैं कि जो हमारा नुकसान हुआ हमारा नुकसान की पूर्ति की जाए, अब बाकी जो भी करेंगे हम क्या कर सकते हैं उसमें। कोई लाभ नहीं मिला। पिछले सालों में फसल बीमे के पैसे भी चले गए और उसके बाद किसी को नहीं मिला। सारे लोगों ने पैसे लूट लिए और कंपनियों ने, और उसके बाद में हमारा नुकसान हुआ, धान सारा बर्बाद हो गया, एक पैसा नहीं मिला उसके बाद पिछले तीसरे साल जिस साल फ्लड आया था। अब भी वो यह क्या देंगे हमको, गिरी हुई गेहूँ जो उसका कुछ नहीं दे रहे, इतना परसेंट लॉस हो तो मिलता है, नहीं तो क्या क्या कहेंगे किसी को।
खाना लेके आ जा बेटा,
ये बिजली की तार स्पार्किंग करने से हुई है एकदम। फिर हवा तेज चल रही थी, आग गिरी तो बस फिर उसके बाद कंट्रोल नहीं हो गई, एकदम निकल
खाना खाना।
कितने गेहूं में आग लग गई होगी?
गेहूँ लगी 10-12 एकड़ में,
कितने किसान प्रभावित हैं इससे?
ज़्यादा दो किसान प्रभावित हैं।